हेलो गाइस, आज मैं बनाऊंगी आंवले की बहुत ही अच्छी रेसिपी। सर्दी का मौसम है, आंवला बहुत ही आसानी से बाज़ार में मिल जाता है और आंवला हमारी सेहत के लिए वैसे भी बहुत ही अच्छा होता है, जैसे हेयर प्रॉब्लम, स्किन की प्रॉब्लम। और गाइस आपको हेयर लॉस की प्रॉब्लम है, आपके बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, तो गाइस इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे तो आपके न्यू ग्रोथ होने लगेगी हेयर की और आपके सर में नए बाल उगने लगेंगे और आपके बाल भी झड़ने बंद हो जाएंगे और स्किन भी ग्लो करने लगेगी। चलो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर, जिसमें मैंने पानी डाल दिया है और उसके ऊपर मैंने छलनी रख दी है। छलनी में हम आंवले रख देंगे। ये मैंने आधा किलो आंवले लिए हैं, इन्हें हम भाप में पकाएंगे। इसके ऊपर मैंने एक प्लेट रख दी है, इन्हें दस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद इन्हें चेक करेंगे। ये देखिए दस मिनट हो गई है, अब इन्हें हम चेक करेंगे। ये देखिए अपने आप एकदम खिल के तैयार हो गए। हमने इन्हें पानी में इसलिए नहीं उबाला क्योंकि पानी में उबालने से इनके जो भी विटामिन्स एंड जो भी तत्व हैं वो पानी में ही बह जाते हैं, तो इसलिए हम हमने भाप में उबाला है इन्हें। Hello guys, welcome to my channel reetukiduniya, हर हर महादेव। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपके लायक हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तो ये गाइस मैंने उतार लिए थे, अब इनको मैं ऐसे इनके जो बीज है अंदर से वो निकाल लेंगे। बीज को हम साइड रख देंगे। अब इन्हें हम चाकू से काटने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अपने आप ही बहुत ही आसानी से खिल गए हैं और ये अपने आप ही एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से निकल जाएंगे। ये देखिए कितने आसानी से निकल रहे हैं। और किसी को सर्दी में कफ की प्रॉब्लम है, सर्दी लग जाती है, तो ये उसके लिए भी बहुत ही अच्छी रेसिपी है क्योंकि मैं इसमें कुछ ऐसी चीज़ें डालने वाली हूँ जो कि सर्दी के लिए बहुत ही अच्छी है। जैसे बच्चे आंवला नहीं खाते तो आप उनको ये रेसिपी दीजिएगा, मैं बहुत ही अच्छी रेसिपी बना रही हूँ और बच्चे आंवले इसे बहुत ही खुश होके खाएंगे। ये देखिए सारे बीज ऐसे हम इन्हें निकाल लेंगे, ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। आंवला ज़रूरी खाना चाहिए, आंवला आप कच्चा नहीं खा सकते तो ऐसे रेसिपी में बहुत अलग रेसिपी है, ना ही ये amle ka murabba है, ना ही ये आमला कैंडी है, ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। इसे आप खाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा। ये मैंने एक मिक्सर जार लिया है, इसमें मैं सारे ये आंवले को डाल लूँगी। इसका हम एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे।
ये देखिए, बहुत ही अच्छा एक पेस्ट बन के तैयार हो गया है। इसको ना हमें मोटा रखना है, ना इसको हमें ज़्यादा बारीक रखना है। ये देखिए कितना अच्छा से बन के तैयार हो गया है। ये मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें मैं जो हमने ये आंवले का पेस्ट बनाया उसको हम इसमें डाल देंगे। सारे पेस्ट को इसमें डाल देंगे। ना ही इसमें हम कोई घी, ऑयल कुछ भी यूज नहीं करेंगे। इसे हम सिर्फ दो चीज़ों से ही बनाएंगे। अब इसमें हम ये गुड़ डाल देंगे। गुड़ खाने के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, इसमें आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है और ये शुगर वालों के लिए भी बहुत ही अच्छी रेसिपी होगी। मैंने एक रेसिपी बनाई थी तो उसमें कमेंट आ रहे थे कि शुगर वाले कैसे खाएं, तो ये इसे शुगर वाले भी खा सकते हैं और नॉन शुगर वाले भी। तो ये मैंने आधा किलो में 400 ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने अच्छे से पीट लिया था, यानी उसकी अच्छे से कुटाई कर ली थी। अब इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और गुड़ जो है हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए, मैं इसको चलाती रही तो ये अच्छे से हमारा जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो गया। इसे हमें अच्छे से पकाना है पाँच से सात मिनट तक का, क्योंकि इस रेसिपी को शुगर वाले भी खा सकते हैं और जिसको शुगर नहीं है वो भी खा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। आपके किसी को भी रिश्तेदार, रिलेटिव, किसी को, आपके पड़ोस में किसी को भी हेयर प्रॉब्लम या स्किन प्रॉब्लम, आपकी स्किन ग्रो, स्किन ग्लो नहीं कर रही, तो आप इस रेसिपी को उन तक ज़रूर पहुंचाएं। और किसी के सर पे बाल नहीं है या बाल झड़ गए हैं तो वो भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, मैं इसमें दो चम्मच सौंफ डाल दूँगी। सौंफ डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। और ये मैं इसमें दो चम्मच अखरोट डाल देंगे। अखरोट हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। और ये बादाम, जैसे ये तो आपको पता ही है, इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और किसी को आँखों की प्रॉब्लम है, जैसे आँखों में जल्दी से चश्मा चढ़ गया है या बच्चों को या बड़ों को, तो वो भी इसे ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। रेसिपी को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इस वीडियो को लास्ट तक देखें। ये हम इसमें तिल डाल देंगे। जैसे कि तिल भी बहुत अच्छे होता है, तिल उसमें यूज किए जाते हैं, जैसे बच्चे रात को सोते टाइम सुसु कर देते हैं तो उन बच्चों को तिल दिए जाते हैं। इसकी मैं रेस, नेक्स्ट रेसिपी लेके आऊँगी, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए, मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसके हम छोटे-छोटे लड्डू बनाएंगे।
इस तरीके से। हाँ गाइस, हल्का सा हाथों पे बस हल्का सा ही वो लगा लेना घी या हल्का सा ऑयल लगा लेना रिफाइंड, तो इससे कि हाथ पे चिपकेगा नहीं और बहुत ही अच्छे और बहुत ही सॉफ्ट, एकदम बहुत ही नरम बन के ये हमारे जो लड्डू हैं तैयार हो जाएंगे। और एक लड्डू आप सुबह शाम खाएं, यकीन मानिए हंड्रेड परसेंट गारंटी से कहती हूँ, आपको जो भी स्किन की प्रॉब्लम, आंखों की प्रॉब्लम और हेयर की प्रॉब्लम है वो आपकी सभी दूर हो जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से बनके तैयार हो गए। और हाँ गाइस, क्योंकि मैंने इसमें ना ही कोई पानी यूज किया तो इसे हम दो साल, तीन साल, चार साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब होने वाली कोई चीज़ नहीं है। इसे आप प्लास्टिक के जार में या कांच के जार में स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने पानी यूज नहीं किया है, तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और गाइस, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पसंद आई तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। हर हर महादेव। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही हैं। गाइज, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, मैं आपसे बार बार यही बोल रही हूँ, बहुत ही अच्छी रेसिपी है।